तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बताने वाला हूँ Heat Exchanger का job है, उसको आप मतलब आपको दे दिया जाए तो आप कैसे स्टार्टिंग करेंगे, मतलब आपको पूरा ड्राइंग ही दे दिया जाए तो आप कैसे स्टार्ट करेंगे। मान लीजिए कि आपके ऊपर पूरा सब कुछ है, job आपको अपने हिसाब से बनाना है तो आप कैसे उसको बनाएंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो में यही डिस्कस करेंगे। बाकी वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों देखिए, एक Heat Exchanger का ड्राइंग मेरे पास पड़ा है जो कि इसके बारे में आप लोगों को समझाते रहता हूँ। तो मान लीजिए कि एक बार मैं, जैसे कि मैं आपको बता दूँ कि स्टोरी स्टोरी नहीं मतलब हकीकत है। मैं गया था अफ्रीका में, मुझे एक ऑफ़र आया था कि एक Heat Exchanger का job है, उसे बनाना है, क्या बना सकते हो। तो मैंने हाँ में जवाब दिया था आज से करीब पाँच छः साल पहले। तो मैंने वहाँ पे मतलब मुझे काम पता था इसलिए मैंने हाँ बोला और पूरा उन्होंने इंटरव्यू लिया कैसे बनेगा, तो उसके बारे में बता के मैं वहाँ पे चला गया और बना के आ गया था, ठीक है। तो ऐसा कुछ आपको job मिलता है तो आप कैसे स्टार्ट करेंगे, क्या क्या प्रोसीजर होता है, वो सब बता रहा हूँ, ध्यान से देखिए और अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों जो Heat Exchanger होता है उसका ड्राइंग वगैरह अच्छे से देख लें, ठीक है। और प्लेट वगैरह गिरा है, सबसे पहले क्या होता है, प्लेट्स वगैरह गिरा है सेल का, ठीक है। तो सेल का प्लेट जो है वो मार्किंग करें, कितना लंबा होगा, कितना आईडी का, वो जितना होता है मतलब जितना ड्राइंग में दिया है उतना ही करना है, उससे प्लस नहीं करना है। वो सब बराबर उसको जो है मार्किंग करें, सेल रोलिंग के लिए चला जाएगा, ठीक है। जितने भी सेल है, यहाँ पे देखिए चैनल सेल है, चैनल सेल बोलिए या तो बोनट सेल बोलिए, इसका मार्किंग कीजिए, कटिंग कीजिए, बियोलिंग कीजिए, रोलिंग में भेजिए। और ये जो मेन सेल है इसका जो है मार्किंग कटिंग रोलिंग के लिए इसका भी चला जाएगा। प्लस यहाँ पे देखिए ये डिश दिया हुआ है, तो डिश का जो है टेम्पलेट बना लीजिए, ठीक है। डिश का कौन सा डिश का कैसे टेम्पलेट बनता है, इसके ऊपर मैंने वीडियो बहुत सारा डाला हुआ है। तो ये डिश का टेम्पलेट बना लीजिए और ब्लैंक डाया निकाल के इसका सर्कल घुमाइए, सर्कल मारिए, उसको कटिंग करिए और फ्रेश साफ करके टेम्पलेट के साथ प्रेस ऑपरेटर को दे दीजिए ताकि वो डिश बना के आपका दे दे, ठीक है। यहाँ तक तो स्टार्टिंग का काम है। ये सब होने के बाद ये सब फ्लांच वगैरह आपको देख लेना है कैसा है क्या है, अपने से खुद से बनाना है या फिर मशीनिंग करके आएगा या फिर रेडीमेड फ्लांच है कैसा है, वो सब ड्राइंग के हिसाब से देख लेना है। अगर खुद से बनाना है तो प्लेट्स वगैरह दिए रहते हैं, प्लेट्स आपको कटिंग करना है, मशीनिंग करना है, उसके बाद पीसीडी वगैरह मार के होल मार के बराबर मिल जाता है। तो ये तो हो गया फ्लांच और सेल और डिश का बात, ठीक है। उसके बाद अगर सेल आपका मतलब रेडी हो गया है तो आपको उसके बाद जो है नोजल रेडी कर लेना है, ठीक है। नोजल का पाइप वगैरह ड्राइंग के हिसाब से दस बीस एमएम बड़ा ही कटिंग करना है। उसके बाद फ्लांच वगैरह फिटअप करके उसको भी वेल्डिंग के लिए दे देना है और जितने भी लूज पार्ट हैं वो सब सारे बना लेने हैं, ठीक है, वो सारे बना लेने हैं। उसके बाद बंडल का भी अगर काम करना है साथ साथ में तो उसका ट्यूब शीट जो है, ट्यूब शीट का अगर डिटेल आपके पास है, खुद बनाना है तो उसका भी मैंने वीडियो बनाया कैसे मार्किंग होता है, क्या क्या ड्राइंग में दिया रहता है, वो सब बना लेना है। अगर रेडीमेड है तो बंडल कैसे तैयार करते हैं उसके लिए क्या है, एक वाटर लेवल की सहायता से एच बीम लीजिए। एच बीम के ऊपर पूरा असेंबली होता है। तो ये जितना बफल है उसमें कैसे डिग्री के हिसाब से मार्किंग करना है, कितने होल हैं, सब चेक करके ये सब असेंबली कर लेना है। स्पेसर रॉड होता है, टॉय रॉड होता है इसमें, ये सब असेंबली करने के बाद उसमें ट्यूब पहले ही घुसा देना है, ठीक है। यानी कि बंडल जो है सेल के अंदर डालने से पहले बाहर ही उसमें पूरा ट्यूब डाल देना है। डाल के जो भी स्पेंडिंग वगैरह है और वेल्डिंग है वो सब कर लेना है। और ये तो आपका बंडल बन गया इस तरह से। उसके बाद सेल अगर रेडी हो गया, नोजल रेडी है, तो इसका ओरिएंटेशन मार्किंग करें और नोजल लगा लें। नोजल लगा लें, जो भी उसका वो मतलब प्रोसीजर है उस कंपनी का, कितना प्लस रखना है, कितना लेवल रखना है या प्लस रखना है, वो सब करने के बाद नोजल हो जाता है, फिटअप चेक हो जाता है। तो अंदर से जो है मैचिंग करके, कटिंग करके, बैक चिप वगैरह वेल्डिंग करके अंदर से जितने भी वेल्डिंग है सेल के अंदर, ठीक है, जितने भी वेल्डिंग हैं वो सब फ्लश एकदम ग्राइंडिंग होंगे, फ्लैश, ठीक है, एकदम चिकना रहेंगे, प्लेन रहेंगे, वेल्डिंग अंदर नहीं दिखाना है। और ध्यान रहे कि जो नोजल रहता है, बहुत सारी कंपनियों में क्या होता है कि फिटअप होने के बाद बस रूट और हॉट पास मार के छोड़ दिया जाता है, ठीक है, बाकी बंडल घुसाने के बाद फाइनल मारते हैं। तो रूट और हॉट पास मारने के बाद अंदर से बैक चिप करके, डीपी करके, वेल्डिंग करके फ्लश कर दिया जाता है, क्योंकि आप अगर नोजल लगाने के बाद फाइनल वेल्डिंग करते हैं तो सेल जो है दबने का बहुत ही ज़्यादा चांस रहता है, ठीक है। तो इसमें क्या है, आपको सेफ्टी के लिए रूट मारे, हॉट पास मारे, जो पैड लगा है जिस नोजल में उसका भी रूट मार के छोड़ दें। बाकी अंदर से सारे नोजल इसी तरह से करना है और बाकी कोई भी सपोर्ट लगाना नहीं, जैसे लग सपोर्ट हो गया और सैडल है तो सैडल हो गया, ये सब का वेल्डिंग नहीं करना है, पहले फिटअप भी नहीं करना है। तो सारे नोजल लगाने के बाद आपको बंडल डाल देना है, अगर बंडल आसानी से चला गया। और हाँ, बंडल डालने से पहले जितना बफल का ओडी दिया हुआ है उस ओडी का एक आपको डम्मी बनाना है। डम्मी बनाने के बाद सेल में आपको पास करना है। अगर पूरा पास हो गया तो समझ लीजिए कि बंडल आपका पूरा अच्छे से पास हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब करने के बाद आपको बंडल डालना है। बंडल डालने के बाद आपको इधर का ट्यूब सीट और दूसरे साइड का जो ट्यूब सीट है उसको, अगर ट्यूब सीट वाला है तो, नहीं तो क्या होता है कभी कभी you bundle होता है तो उसमें जो है एक साइड में डिश लगा होता है और दूसरे साइड में बंडल में ट्यूब सीट होता है, तो सीधा घुसा के जो है खाली बोल्टिंग रहता है उसका। और ये दोनों साइड जिसमें ट्यूब सीट है उसको जो है आपको बंडल डालने के बाद जो है, बंडल डालने के बाद आपको इसको अलाइनमेंट करना होता है, यानी ट्यूब सीट को प्लम में करके बराबर लेवल वाटर लेवल चेक करके उसके बाद वेल्डिंग दिया जाता है। तो अगर बंडल फिक्स हो गया, आपका वेल्ड वेल्डिंग हो गया उसका, तो आप नोजल का जो है फाइनल वेल्डिंग करा सकते हैं। और बाकी का जो काम बचा है, जैसे कि ये लग सपोर्ट्स वगैरह हो गए, Heat Exchanger में ये सैडल वगैरह भी होते हैं, वो सब अगर हो गए, मतलब है रेडी, तो वो सब आइटम आप लगा सकते हैं, ठीक है।
वो सब लगाने के बाद आपको देखिए यहाँ पे साथ साथ में ये सब भी काम आप कर सकते हैं। इसका जो बोनट होता है इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप नोजल लगा के फाइनल वेल्डिंग वगैरह कर सकते हैं। जितने भी आइटम है इसमें, जैसे लिफ्टिंग लग वगैरह हो गया, यहाँ पे देखिए कपलिंग दिया हुआ है, मतलब जो भी आइटम इसमें है ये चैनल सेल में उसको आप पहले ही लगा के वेल्डिंग कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी का इसमें जो है इसी तरह से होता है। अगर बहुत सारी कंपनियों में क्या होता है कि आ, सेल रोलिंग हो गया, वेल्डिंग हो गया, लॉन्ग सिम और सर सिम फिटअप हो गया। जैसे कि मान लीजिए कि दो तीन सेल ज्वाइंट है और लॉन्ग सिम सर सिम फिटअप हो गया, तो उसमें क्या है कि पहले ओरिएंटेशन मार्किंग करने के बाद नोजल का ओपनिंग होता है और नोजल फिटअप होने के बाद जो है वेल्डिंग फाइनल करवा देते हैं। और उसमें क्या होता है, सपोर्ट तो लगाते हैं लेकिन थोड़ा बहुत दब ही जाता है, तो उसमें क्या है डम्मी पास करने में, बंडल डालने में जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। तो खास करके जो मतलब Heat Exchanger कंपनियां बनाती हैं, जो Heat Exchanger का एक्सपर्ट होती हैं, वो लोग इसी तरह से करती हैं। नोजल फिटअप होने के बाद उसको रूट मारें, रूट मारने के बाद हॉट पास मारें और उसके बाद अंदर से बैक करके अंदर से फ्लश वगैरह करके, आप न्यूमेटिक है तो पैड, मतलब जिस नोजल में पैड लगा है उसका तो न्यूमेटिक चेक करना पड़ेगा, यानी कि एयर जितना भी प्रेशर का एयर दिया हुआ है वो डाल के सोप डाल के चेक करेंगे अंदर और बाहर दोनों, कहीं भी लीकेज ना रहे, ठीक है। ये सब होने के बाद जो है बहुत कंपनियां बंडल डालती हैं। बंडल डालने के बाद जो ट्यूब शीट होता है उसका अलाइनमेंट होता है, उसका वेल्डिंग हो जाता है, उसके बाद सारे आइटम जो है फिटअप होते हैं। तो ये जो है सबसे बेस्ट तरीका मैं मानता हूँ इस तरह का काम कि नोजल वगैरह फिटअप बस कर लीजिए, उसके बाद बंडल रेडी करके बंडल डाल दीजिए और बंडल डालने के बाद जो है बाकी का काम आप कर सकते हैं। तो Heat Exchanger तो इसी तरह से बनता है। और मैंने जो बनाया था, जैसा कि मैंने बताया कि अफ्रीका में गया था, तो वहाँ पे मैंने एक मिस्टेक कर दिया था। वहाँ पे मैंने नोजल लगा के फाइनल वेल्डिंग करवा दिया था, जैसे कि मुझे बहुत प्रॉब्लम हुआ था बंडल डालने में। तो ये गलती आप ना करें, कोशिश रहे कि जहाँ पे भी नोजल है बड़े वगैरह और जितने भी सपोर्ट हैं वो बंडल डालने के बाद लगाया जाए, ठीक है। और जो नोजल है उसका रूट मारे वेल्डिंग में और हॉट स्पॉट मारे, मतलब रूट और जो सेकेंड लेयर का वेल्डिंग होता है उसको करने के बाद ही बैकचिप करें, फाइनल वेल्डिंग करें और फिलअप और फाइनल वेल्डिंग बंडल डालने के बाद ही करें। तो दोस्तों आज का जानकारी में यही देना था आप लोगों को। बाकी उम्मीद करूंगा थोड़ा बहुत जानकारी अच्छा लगा होगा। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।